पौधों वाली क्यारी जो है बिल्कुल बर्बाद हो चुकी है और आप देख सकते हो पानी किस तरह से जाम हो रखा है रोड।
हमारे पैर। और वो देखिए मेरी क्यारी की कितनी बुरी हालत हुई है, वहाँ से सॉइल इरोजन हुई है।
सो फ्रेंड्स ब्लॉग की शुरुआत हो गई और आप देख सकते हो कि ब्लॉग जो है कंटिन्यूटी में ही है। आधा मैं आपको दिखा चुकी थी, अब उससे आगे का मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर जो आपने देखा ही कितना सारा मिट्टी का कटाव हुआ है। और ये हमने देखिए नीचे जो प्लास्टिक बिछाया था इसको खिसकाया है बड़ी मुश्किल से। कम से कम साठ सत्तर किलो की ये मिट्टी थी और गीली होने के बाद और भी ज़्यादा भारी हो गई थी। दोनों ने हिलाया इसको और आप देख सकते हो कितना सारा हमारी मिट्टी जो है इस तरह से बह गई है।
सारी मिट्टी हमारी बह गई है, ये खाद समेत।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे अब हमने सारे गमले जो है अपने किनारे रख दिए हैं और अब कोशिश कर रहे हैं कि अच्छे से काम करें।
अरे छिपकली छिपकली, अरे यार छिपकली है, देखो ना।
लेकिन ये क्या था, काम तो शुरू करना ही था, मैंने अभी हाथ ही लगाया था और यहाँ पे छिपकली का बच्चा निकला तो उसको जाने दिया है। फिर ये इधर की साइड आए हैं और फिर हम लोग जो है काम करने लगे हैं और आप नोटिस कर रहे होंगे कि ये काम कर रहे हैं और मैं खड़े होके जो इंस्ट्रक्शंस दे रही हूँ। तो हाँ फ्रेंड्स, मुझे ना मिट्टी से छूने में बड़ी एलर्जी सी होती है और मुझे ऐसा लगता है कहीं हाथों में ना केंचुआ वगैरह ना आ जाए और केंचुआ आ जाए तो बस मेरे प्राण निकल जाते हैं। अभी छिपकली ने जो है डरा दिया, फिर केंचुए वेंचुए हाथ आ गए तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। इस वजह से मैं साइड में खड़ी हुई थी और इनको इंस्ट्रक्शंस दे रही थी कि ऐसे करो वैसे करो। तो आप लोग हंसिएगा मत प्लीज़ इस बात पे।
मतलब कहने का मतलब ये है कि सारा का सारा बारिश जो है हमारी ही क्यारी पे मतलब जो है टूट पड़नी थी, है ना। कितना अच्छे हमारे प्लांट्स लग रहे थे बेचारे, हम रोज़ देख देख के खुश हो रहे थे। प्लांट्स कुछ दें चाहे नहीं दें, लेकिन लग जाते हैं ना, वही बहुत अच्छी सी लगती है। सीडलिंग से लगाए हुए प्लांट्स हैं सारे के सारे।
सो, जो फ्रेंड्स मेरे यहाँ पे जो है गार्डनिंग से आ, मतलब रखते हैं उनको समझ में आ रहा होगा कितने दुखी हैं हम, हमारे प्लांट्स कितने बर्बाद हुए हैं यहाँ पे।
आपने गिराया, ओफो, बस इसको ऐसे ही रहने दो, बाद में करती हूँ मैं। तो फ्रेंड्स अब मैं भी रेडी होके आ गई हूँ, मैंने अपने चप्पल पहन लिए और ये सारे प्लांट्स जो मैं इस तरह से निकाल के रखूँगी।
सो फ्रेंड्स अब बड़ी मुश्किल से मैंने भी हिम्मत बटोर ली और देखिए मेरे बगैर काम कैसे हो पाता। बारिश ना इतनी तेज़ धड़ाकेदार फिर से आने वाली थी ना, और अभी हमने इस तरह का काम लगा रखा था और बारिश इसके ऊपर गिर जाती ना तो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता काम। इसलिए फटाफट से मैं लग गई हूँ अब, ना मैंने देखा आन ना बान और मैं लग गई शान से। वाह वाह वाह, क्या डायलॉग है, वाह। <laughs> तो हंसिएगा मत फ्रेंड्स, क्योंकि ऐसे डायलॉग्स मैं मारती रहती हूँ। और ये देखो, ये है वो पॉट, ये खाद है अभी बिल्कुल बढ़िया हो रखा है मौसम, लेकिन बस बारिश आने ही वाली है। ये हमारा बेबी स्पिनच है, इसको भी हम कुछ जुगाड़ करेंगे, लेकिन पता नहीं कर पाते हैं कि नहीं। और ये सारे प्लांट्स जो है मैंने इस क्यारी में से निकाल के रख दिए, अब पता नहीं लगा पाऊँगी कि नहीं। और बहुत ज़्यादा जो है मौसम ख़राब था, इतना मौसम ख़राब था कि आप पूछिए मत। और यहाँ पे ये कोको पीट लेकर जो है फिर मतलब जो इसे जो है गीला करेंगे और लगाएँगे।
तो फ्रेंड्स अब हमने डिसाइड किया है कि हम इस तरह से जो है ना साइड की मिट्टी हटा के साइड में कोकोपीट डाल देते हैं। बाकी सारी मिट्टी में भी डालेंगे कोकोपीट, लेकिन ये साइड साइड में डाल देते हैं ताकि मिट्टी की ड्रेनेज ना हो साइडों से ना।
पता नहीं ये करना कितना ठीक था कितना ठीक नहीं था। जो मेरे फ्रेंड्स हैं जो जानते हैं गार्डनिंग के बारे में बताइएगा ज़रूर, हमने ये सही किया कि गलत किया। और उसके बाद देखिए मैंने सारे प्लांट्स को जो है दोबारा रिप्लांट कर दिया है और थक के मेरी हालत हो गई है बुरी, लेकिन जैसे ही मैंने इन्हें रिप्लांट किया ना, बस एकदम बारिश होना शुरू हो गई। और उसी बीच में हमने फटाफट से जो है ये प्लास्टिक का कवर जो है इस तरह से शेड सी बना के लगाया है, और ताकि जो है पानी ना फिर से, क्योंकि गीली मिट्टी थी तो वो पूरी बह जाती बारिश में। और अब ये स्पिनच मुझे दिख रहा था तो ये भी अच्छा नहीं लग रहा था ऐसे, तो इसके लिए भी हम काम करने लगे हुए हैं। आप देख सकते हो ये जो बड़ा वाला जो पॉट है इसमें ये अच्छे से जो है मिट्टी बना के डाल रहे हैं। और बारिश ने तो बहुत ही बुरी हालत की हुई है, आप देख सकते हो। लेकिन मैंने जब अब मैदान में उतर ही गई थी तो फिर मैं पीछे नहीं हटी। और आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने जो स्पिनच था ना वो सारा मिट्टी में बह सा गया था, ढह सा गया था।
ये ना पालक ठीक है। ठीक है।
तो मेरे को आइडिया आया कि इसको मैं पानी में इस तरह से नितार देती हूँ ताकि ये पूरे प्लांट्स जो है मेरे को अलग अच्छे साफ़ दिख जाएँगे, है ना।
तो ये मैंने सारा पालक डाल दिया था। और मैं इस पालक को जो है ना नीचे रख के एक एक करके लगाऊँगी।
और फिर इनको मैंने अच्छे से जो है दोबारा ट्रांसप्लांट किया है इस पॉट में। और बस फिर यही था आज के वीडियो में। इस तरह से बैठ बैठ के थक गई, कभी उठ उठ के थक गई। तो बताइएगा ज़रूर हमारी मेहनत, हमारा ब्लॉग आपको कैसा लगा, मेरी कमेंट्री कैसी लगी, सब कुछ बताइएगा। और thanks for watching, bye, take care.